दोस्तों इस वीडियो में हम State Bank of India के Simply Save Credit Card को discuss करेंगे अब इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि जो यह SBI का हमारा Simply Save Credit Card है जिसकी बहुत जादा demand है ठीक है क्योंकि एक तरह से आप यह माल लो लेकिन इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि भाई इसके features क्या है क्या यह credit card हमें लेना चाहिए क्या यही credit card best है अपनी field में या इसकी तुलना में और भी अच्छे credit cards है सारी की सारी चीज़े एक एक करके इस वीडियो में हम discuss करेंगे सबसे पहले SBI का जो यह हमारा simply save credit card है इसकी जो हमारी joining fees है वो 499 रुपे है इसकी जो annual fees है वो भी 499 रुपे है बाकी यह काम करता है reward point system पे और SBI simply save में 4 reward point की जो value है वो 1 रुपे के बराबर है यानि मैं यह कह सकता हूँ कि मेरा 1 reward point 25 पैसे के बराबर है अब यहां पर क्यों demand में आ जाता है क्यों लोगों को चाहिए भी simply save आप कहीं mall mall में भी जाओगे न दोई credit card बेच रहे होते हैं या तो एक बेच रहा होगा SBI का simply click credit card दूसरा बिक रहा होगा SBI का simply save credit card सबसे जादे यह credit cards बिकते हैं मैं फिर भी यहां पर देखो दो credit card हैं थोड़ा सा अलग जाते हैं topic से फिर वापीस आएंगे ठीक है एक है हमारा SBI का simply click credit card ठीक है और दूसरा है हमारा simply save credit card simply save इस वीडियो में हम discuss कर रहे हैं मैं यह कह रहा हूँ कि जो यह simply click credit card है यह फिर भी ठीक है मैं यह नहीं खाऊँगा कि SBI का best है फिर भी ठीक है as compared to simply save क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि simply save की तुलना में और भी ऐसे से जिस field में यह आपको maximum अपना discount दे सकता है उससे मैं 3-4 गुन आपको जादा discount दिलाऊँगा दूसरे credit card के ओपर लेकिन वो चीज आपको तभी पता लगेगी कि भाई कौन सा credit card best है और उसका जब तक आप इसे नहीं समझोगे तब तक फिर आपको दूसरे वाला समझ में नहीं आएगा तो पहले हम इसको समझते हैं फिर उसकी comparatively हम दूसरे वाले credit card को देखेंगे कि वो वाला credit card क्यों best है ठीक है अच्छा हम बात कर रहे हैं कि भाई ये demand में क्यों चलता है क्योंकि देखो जो ये joining fees 499 लेता है और annual fees 499 लेता है न इसे आप अराम से wave of करवा सकते हो यह नि माफ करवा सकते हो अराम से आप इसको zero कर सकते हो और आम से ही आप इसको zero कर सकते हो तो लोगों को लगता है कि भाई एक तरह से indirectly lifetime free credit card है दूसरी चीज़ SBI का हमें credit card मिल गया लोगों को पता नहीं एक blind trust है State Bank of India पर या किसी भी सरकारी bank के उपर तो वो करके इसकी demand बहुत ज़ादा बड़ी रहती है ठीक है तो लेकिन इसके हम true जो features हैं उसको एक बार discuss करेंगे यहाँ सबसे पहले यह बोलता है कि एक तरह से welcome benefit की अगर हम बात करें तो यह बोलता है कि जिस दिन आपके पास यह credit card आ गया उसके 60 days के अंदर अंदर अगर आपने 2000 रुपे का खर्चा कर लिया तो आपको SBI सीधे सीधे 2000 reward points दे देगा यानि कोई बड़ी बात नहीं है कि आज मेरे पास यह credit card आ गया 60 दिन यानि 2 महीनों के अंदर अंदर मैं अराम से 2000 रुपे का इससे कोई न कोई खर्चा करी लूँगा जैसे ही 2000 का खर्चा करूँगा मेरे को 2000 reward points मिल जाएंगे 4 reward points की value एक रुपे के बराबर है यानि मेरे को सीधे सीधे 500 रुपे का मेरे को एक तरह से वापिस मेरे 500 रुपे मेरी statement में आ जाएंगे तो एक तरह से मैंने बहुत यह असानी के साथ अपनी joining जो fees है वो तो माफ करवा ली अब यह annual fees भी माफ करवाएंगे पहले एक बर हम इसके features को देख लेते हैं इसका पहला feature यह बोलता है कि dining पे, movies पे, grocery पे या फिर departmental store पे अगर आप कोई भी खर्चा करते हो तो आपको 10x reward points मिलेंगे एक तो मेरे को बैंकों की सबसे बैकार चीजी यह लगती है कि यहाँ पर यह लिखेंगे 10x, 5x, 20x साफ साफ लिखो ना भईया कि कितने percent का cashback मिलेगा 10x लिख देंगे देखने वाले viewer को भी ऐसा लगता है customer को कि भाई 10 गुना cashback मिलेगा 20 गुना cashback मिलेगा, सीधा सीधा नहीं लिखेंगे अब यहाँ पर सीधी सीधी बात यह है कि अगर आप 500 रुपे का खर्चा करते हो इन चार चीजों पर डाइनिंग पर, मुवीज पर, ग्रोसरी पर या फिर डिपार्टमेंटल स्टोर पर तो आपको 10x reward points यानि 10 reward points मिलेंगे यानि आपको 1.6% का cashback मिल रहा है और 1.6% का cashback कुछ खास cashback नहीं है आप खुछ सोच के देखो, यह एक तो इन्होंने यह 4 ही item निकाली कि इसी पर सबसे ज़ादा आपको cashback मिलेगा और cashback ज़ादा से ज़ादा दे भी कितना रहा है सिरफ और सिरफ 1.6% का ठीक है, एक पर आगे और समझ लेते हैं फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसकी तुलना में मैं क्यों दूसरा कोई credit card आपको बता रहा हूँ इसके बाद यह बोलता है कि इन 4 item को तो छोड़ दो इसके अलावा अगर आप कहीं पे भी खर्चा करोगे तो 1.500 रुपे का खर्चा करने पर आपको सिरफ और सिरफ 1 reward point मिलेगा यानि 1.500 रुपे का खर्चा करने पर आपको सिरफ और सिरफ 0.25 रुपीज का cashback मिलेगा परसेंट में देखू तो सिरफ और सिरफ 0.16% का कैश बैक मिलेगा यानि 4 आइटमों पे तो मिल रहा है 1.6% का कैश बैक इसके अलावा मैं कहीं पे भी खर्चा करता हूँ तो सिरफ 0.16% का कैश बैक क्या होगा 0.16% से यानि मैं करोड़ों रुपे खर्च करूँगा तब जागर के 1000 रुपे में मिलेगा ना के बराबर कैश बैक है ना के बराबर अब यहाँ पे बात आती है एक बर मैं आपको ब्लैंक पेस पे समझाता हूँ कि अब आपने यह देखा कि मेरे पास 4 आइटम थी कौन कौन सी डाइनिंग, मूवी, ग्रोसरी और डिपार्टमेंटल स्टोर लोग सोचते हैं कि यार ग्रोसरी ग्रोसरी पे तो अमूमन खर्चे होई जाते हैं कही ना कही हम चलेगे, घर का समान मंगा लिया यह सारी की सारी चीज़े हो गए ठीक है न, 1.6% का cashback मिल रहा है, क्या problem है lifetime free मैंने करा लिया है, करा लिया अराम से joining fees माफ हो जाएगी, अराम से annual fees माफ हो जाएगी लोग सोचते हैं आता रहेगा कुछ ना कुछ cashback आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, एक app है Tata new करके, ठीक है, यह हाल फिलाल अभी Tata की नई app launch हुई है, इसके अंदर Tata के सारे products है आपके पास कोई credit card हो या ना हो ये app कोई भी समान खरीदने पर 5% का cashback देती है मैं खुद भी इसको use करता हूँ, और मेरा कोई promotion नहीं है, इस Tata new app से, मैं personally use करता हूँ तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है अच्छा, अब Tata new app पे तो 5% का cashback हमें मिल ही रहा है भले मेरे पास कोई credit card हो या भले कोई credit card ना हो मैं यहां से अराम से grocery मंगा लूँगा पहली चीज तो एक चीज और बताता हूँ मैं इसको बहुत टाइम से use कर रहा हूँ तभी मैं आपको यहां सजेस्ट कर रहा हूँ कि इसके चकर में मत बढ़ो, simply safe के चकर में और तभी मैं आपको यहां पे यह सजेस्ट कर रहा हूँ यहां पर एक चीज और बता हूँ, कोई market में अगर आपको 400 रुपे की चीज मिलती है, यहां पहले ही 300-320 की तो वैसे ही मिलेगी, इसके उपर भी 5% का cashback मिल जाता है, मैं आपको ओनेसली बता रहा हूँ, क्योंकि ताजी ताजी यह app है, मैं यह भी नहीं कहा रहा कि यह हमेशा रहेगा, हो सकता है थोड़े टाइम बाद जब यह app लोग बहुत जादा install कर लेंगे, यह cashback ना भी दे, हो सकता है बेकार भी हो जाए, मैं कोई इसका favor नहीं कर रहा, लेकिन आज की date में यह app ऐसा काम कर रहे हैं, इस app के साथ एक काम और कर लो, Tata का, HDFC Bank का, HDFC Bank का, Tata के दो credit card आते हैं, एक आते है HDFC Bank Tata का new plus credit card, एक आते है HDFC Bank Tata का infinity credit card, छीक है, infinity credit card 5% का cashback देता है, और यह वाला credit card है, यह 2% का cashback देता है, यानि अब मानलो, आपने यह वाला credit card ले लिया, जिस पे 2% का cashback मिलता है, और आपने Tata new app पे खर्चा किया, क्योंकि यह इसी के साथ के ही बने होए है, यह मानलो, credit card नहीं है, तो 5% Tata new पे मिलता ही मिलता है, लेकिन अगर credit card आपने यह वाला ले लिया, तो 5% तो यह मिलेगा, 2% यह मिलेगा, अब आप grocery खरीदो, कुछ भी खरीदो, 7% का cashback मिलेगा, लेकिन अगर आपने HDFC bank का, यह Tata का infinity credit card ले लिया, तो 5% यह तो मिल ही रहा है, प्लस 5% और मिलने लग जाएगा, यानि आपको 10% का cashback मिलेगा, मंगाओ जितनी मर्जी grocery मंगानी है, भाई, दोनों के ओपर dedicated video बना रखी है, Tata new plus credit card के ओपर भी, और HDFC bank Tata infinity credit card के ओपर भी, और एक comparison के ओपर भी दोनों के ओपर video बना रखी है, आप channel पे जाकर के, या even मैं आपको i button पे भी link दे दूँगा, और description में भी link दे दूँगा, ये दोनों वीडियोज आप देखो एक बार जाकर के, तब आपको पता लगेगा simply save क्या है, simply save में कुछ खास features है ही ने, अब देखो थोड़ी सीना मेरी आदत है, बहुत लोग कई बर comment कर जाते हैं, कि सर आप topic से अलग निकल के चले जाते हो, भाई इसमें बहुत research लगती है कि कौन सा credit card है, क्योंकि मैं हर credit card के अंदर घुसा हुआ हूँ, तो मैं कोई भी credit card उठाता हूँ ना, मेरे दिमाग में आजाता है कि इससे बड़िया ये है, या कौन सा दूसरा credit card है, बहुत आसान है मेरे लिए कि मैं आउँ, और SBI simply save के सारे के सारे features पढ़ दू, मेरे को उतने ही views मिलने है, मैंने उतने ही पैसे कमाने है, लेकिन अगर मैं ये थोड़ा सा extra effort आपके लिए डालता हूँ, तो ताकि आपको पता चल सके, कि कौन सा credit card इस time पे इसकी तुलना में जादा better है, इसमें बहुत research लगती है, तो मैं आपसे एक चीज ये भी request करूँगा, कि कर आपको लगता है कि जरा सा भी आपकी life में इस वीडियो को देखने के बाद, जरा सा भी knowledge में value edition हुए ना, तो please इस वीडियो को like जरूर करना, और channel को subscribe जरूर करना, बाकी खैर SBI के जो ये simply save credit card पे थे, वहाँ पे थोड़ा साम हट गए थे, एक बार दुबारा features को revise कर लेते हैं, ताकि आपको दिक्कत नहूं, ठीक है, यहाँ पे पहली चीज तो joining fees माफ करा ली थी, कि 12 reward points मिल गए थे, दूसरी चीज हमें ये चार item हो पे सिरफ 1.6% का cashback मिल रहा था, और 0.16% का cashback मिलता था, अगर मैं offline कोई भी खर्चा कर रहा था तो, ठीक है, बाकी आगे इसके feature यह है, कि इसकी global acceptance है, कहीं पे मर्जी खर्चा करो, 1% का fuel surcharge waiver मिलता है, जो कि आपको कोई भी दूसरा credit card भी दे देता है, बस इसकी time and condition यह है, कि 500 कम से कम transaction होनी चाहिए, 500 रुपे की और जाधा से जाधा 3,000 की होनी चाहिए, और महीने में 100 रुपे का ही आपको fuel surcharge waiver जाधा से जाधा मिलेगा, ठीक है जी, अच्छा, इसके अलावा यह बोलता है कि जो हमने 499 रुपे joining fees दी थी, वो हमने माफ कर वाली थी कि 2000 reward points मिल गए थे, जो हमारी annual fees 499 रुपे है, यह माफ कैसे होएगी, कि अगर आप साल भर में 1,00,000 रुपे का खर्चा कर लेते हो, तो आपकी यह जो annual fees है, यह भी माफ हो जाएगी, तो लाख रुपे का खर्चा वैसे आप अराम से कर सकते हो, तो आपकी अराम से joining और annual fees माफ हो सकती है, अच्छा, इसके अलावा यह बोलता है कि एक ना welcome benefit है, welcome benefit इसका बहुत ही ज़ादा अजीब गरीब है, इसको लेना ही नहीं है हमारे को, यह बोलता है कि अगर आपके पास SBI का simply save credit card आ गया, उसके बाद अगर आप पहले 30 days के अंदर अंदर, अपने SBI के simply save credit card से अगर ATM में जाके, cash निकाल लेते हो ना, तो पहली बार ऐसा करने पर आपको हम 100 रुपे का cash back देंगे, लेकिन इस चक्कर में मत पढ़ना, मतलब किसी भी credit card से ATM में जाके cash निकालना, यानि यह मेरे सीधे सीधे 500-700 रुपे तो वैसे ही उड़ा देगा, 500-700 रुपे उड़ा के मेरे को 100 रुपे का cash back दे रहा है, बिल्गुल बैकार बात है, ठीक है, तो गलती से भी इस feature को तो काटा ही मार दो, गलती से भी किसी भी, मैं यह बैसी बता रहा हूँ आपको, किसी भी credit card से गलती से भी अपने को cash निकालना ही नहीं है, इस भी credit card मेरे को बंद कराना है, और मेरे पास पैसे नहीं है अभी, तो आप SBI को बोलो कि यह वाला जो limit थी, यह जो मैंने पैसे use कर रखे हैं, यह पैसे एक बार SBI आपके भर देगा, ठीक है, और यह वाला जो भी पैसा SBI भरेगा, इसकी किष्टे बना देगा आपके लिए, ठीक है, तीन किष्टे बना देगा आपके लिए, तो एक तरह से वो balance of transfer होगा, कि एक बार आपके बिहाफ पे SBI सामने वाले आप, जो SBI bank में आपका credit card चल रहा है, उसका पैसा भर देगा, वो आपका credit card बंद हो जाएगा, और जो SBI ने पैसा भरा है, वो इस वाले credit card में शोने लगेगा, और उसकी तीन किष्टे बना देगा आपके लिए SBI, ताकि आप दूसरे bank से छोड़ो अपना पेंडा, और SBI के साथ ये अपनी सारी banking जोड़ लो, तो इसे हम balance of transfer बोलते हैं, जाधा तर ये home loan में होता था, BT का concept, लेकिन अब आजकल ये हर एक product में ही करने लगे हैं, personal loan हो, चैक कोई भी loan हो, ठीक है जी, अच्छा एक last चीज ये है कि add-on card facility ये दे देता है, add-on card का simply मतलब ये है, कि मानलो आपके पास ये SBI गा, simply save credit card है, अब आपके पास limit है 50,000 रुपे गी, ठीक है जी, लेकिन आप ये चाहते हो कि, एक credit card आपके father को भी मिले, और एक credit card आपकी mother को भी मिले, लेकिन ना तो आपके father, ना आपकी mother, किसी के पास भी ना civil score है, अच्छा, ना ITR, YTR वो भरते हैं, कोई income proof नहीं है, लेकिन आप फिर भी चाहते हो, कि एक credit card आपके father और आपकी mother को मिले, तो ये आप कर सकते हो, add-on card की facility से, इस case में आपकी limit को bifurcate कर दिया जाएगा, यानि 50,000 की आपकी limit है, तो आप ये कह सकते हो, कि मेरी limit कर दो 30,000, 10,000 रुपे की limit करो, मेरे father को दो, और 10,000 की limit मेरी mother को दो, तो एक credit card bank आपके father को दे देगा, आपके father के ही नाम से, और एक credit card आपकी mother को मिल जाएगा, आपकी mother के ही नाम से, बस limit आपके वाली कम हो जाएगी और जो थोड़ी थोड़ी limit है वो उनको मिल जाएगी किसी भी angle किसी भी point of time पे मानलो आपके father ने 10,000 यूज़ कर दी आपकी mother ने भी 10,000 यूज़ कर लिए ना ये पैसे भर रहे bank के ना ये पैसे भर रहे bank इन से कोई भी जबाब दे ही नहीं मांगेगा bank आपको ही पकड़ेगा और पूरे के पूरे 50,000 रुबे के लिए आप ही accountable होगे क्योंकि आपके कहने पर add-on card की facility दी गई है bank आपके father, mother या जिसे भी आप family में add-on card दिलाओगे उनको कभी भी approach नहीं करेगा in case of default बाकि जो मैंने hdfc के credit cards बताएं उनका link में आपको नीचे description box में दे दूँगा आप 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 से जाके या खुद भी चैनल पे जाके सर्च कर सकते हो आप लिख ले ना hdfc bank hdfc क्या नाम है hdfc bank tata infinity credit card ब्रेकेट में लिख देना xy-axis education तो आपको वीडियो भी मिल जाएंगी उसको देखो आपको खुद फरक पता चल जाएगा भी simply save अच्छा है या फिर यह अच्छा है वो भी detail में पूरी की पूरी वीडियो बना रखिया तो अभी के लिए this is the end of the video thanks for listening and thank you all